सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। SSC GD 24 की नई वाली भर्ती में एसएससी बहुत बड़ा नौटंकी कर रहा है बच्चों के साथ और बच्चों के लाइफ के साथ साफ साफ खेला जा रहा है। एसएससी ने सबसे पहले कहा था कि आप सभी के एग्जाम 7 मार्च तक खत्म हो रहे हैं। जैसे एग्जाम खत्म हुए सारे बच्चे आंसर के इंतजार में लग गए और एसएससी ने 9 दिन तक तो कुछ नहीं बोला और 9 दिन के बाद एसएससी ने एक नोटिस जारी किया जिसमें एसएससी ने यह कहा कि करीबन 16,000 ऐसे बच्चे हैं जो कि एग्जाम देने टाइम उनको टेक्निकल इशू आ गया था, जिनके चक्कर में उन सभी का एग्जाम रिकंडक्ट कराया जा रहा है। कब दोस्तों? आपके 30 मार्च को। और टोटल सेंटर कितने हैं? 81 सेंटर। इसमें से ज्यादातर सेंटर यूपी और बिहार के बच्चों के हैं। आप देख लेना जाके नोटिस, ज्यादातर सेंटर यूपी बिहार के बच्चों का है। और एसएससी का मन अभी भी नहीं भरा तो एसएससी ने आज एक और नोटिस जारी किया है जिसमें और कुछ बच्चों को ऐड किया गया है। इसमें पहले तो भैया 16,000 प्लस कैंडिडेट थे, अब इनमें से और कैंडिडेट को ऐड किया गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे भैया 20 मार्च का दोस्तों यहाँ पे आपके डेट यहाँ पे दिया गया है, वेबसाइट में अपलोड किया गया नोटिस, इसका यहाँ पे डेट मेंशन किया गया है। और देख सकते हैं जो आपका री एग्जाम कंडक्ट कराया जा रहा है ये आपके 30 मार्च को कंडक्ट कराया जाएगा ऑल ओवर इंडिया में। और इसमें दोस्तों जो नोटिस है आप देख सकते हैं, इस नोटिस में कितने बच्चों को ऐड किया गया है। तो टोटल अगर हम लोग बच्चों की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों मुजफ्फरनगर का ये सेंटर में आपके 150 हैं और जो आपका दूसरा सेंटर है इसमें 173 बच्चे हैं। टोटल अगर हम अगर प्लस कर दें तो 323 बच्चों को भैया फिर से ऐड किया गया है कि इन लोगों का एग्जाम फिर से रिकंडक्ट किया जाएगा। और ये भी सेंटर आपके यूपी और बिहार के ही बच्चों का ज्यादातर आ रहा है। आपने जितना भी दोस्तों देखा होगा री एग्जाम करके ज्यादातर सेंटर यूपी बिहार के बच्चों का है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? एसएससी क्यों ऐसे नौटंकी कर रहा है? तो मेरे दोस्त, एसएससी इतनी बड़ी संस्था है, एग्जाम कराने में इतना प्रॉब्लम क्या हो गया कि भैया अभी फिर से एग्जाम रिकंडक्ट कराया जा रहा है और रिकंडक्ट कराया जा रहा है तो इसमें बहुत सारे बच्चों का भी लॉस है। ऐसे भी कुछ बच्चे हैं जिनका एग्जाम बहुत अच्छा गया था, उन्होंने बहुत अच्छे से तैयारी की थी, अब भैया उनका री एग्जाम हो रहा है, फिर से उनको टेंशन, साला एग्जाम की तैयारी करे, क्या करे क्या नहीं करे। तो ये बहुत गलत हो रहा है बच्चों के साथ। और मैं सभी को कहना चाहता हूँ ऑल ओवर इंडिया के जितने भी बच्चे हैं, आप सब अभी थोड़ा अपडेटेड रहो। हो सकता है आप लोग का भी ऐसा कोई नोटिस जारी हो जिसमें एसएससी कहे कि टेक्निकल इशू है, आपका एग्जाम फिर से कंडक्ट कराया जा रहा है। तो मैं आप सभी बच्चों को कहना चाहता हूं चौबीस से लेके 24 से लेके 25 तारीख तक पूरा अपडेटेड रहना है आप सबको। हो सकता है एसएससी और कोई नोटिस जारी करे, आपको कहे कि आपका एग्जाम फिर से रिकंडक्ट कराया जा रहा है। तो अगर इसके बारे में आपको नहीं पता होगा तो आप एडमिट कार्ड वगैरह डाउनलोड नहीं कर पाओगे और फिर भैया बाद में एग्जाम देने के बावजूद भी आपका रिजल्ट नहीं होगा, क्योंकि आपने पढ़ाई की है, मेहनत की है। एसएससी की गलती के कारण मैं नहीं चाहता किसी बच्चे का लाइफ खराब हो। ये सेंटर आप देख सकते हैं और इसके बारे में मैंने स्पेशली अपने टेलीग्राम चैनल पे पूरा दोस्तों अपलोड किया हुआ है। अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल पे नहीं जुड़े तो जाके जुड़ जाना। मैंने अपने टेलीग्राम में पूरा पूरी दोस्तों डेटा अपलोड करके रखा हुआ है और मैंने अपनी सारी जानकारी अपने टेलीग्राम पे यहाँ पे डाल दिया, आप देख सकते हैं। जैसे ही दोस्तों ये नोटिस आया, सबसे पहले मैंने टेलीग्राम पे पोस्ट किया और कहा कि देख सकते हैं SSC GD का एग्जाम का दोस्तों कैंसिलेशन का नोटिस आ गया और एक नोटिस आया हुआ है यहाँ पे देख सकते हैं। और करीबन 300 बच्चों का भैया एग्जाम कैंसिल किया गया है। और इस टाइप के दोस्तों मैं बता दूं, जिन बच्चों का भी एग्जाम कैंसिल हुआ है इस टाइप का उन सभी को इस टाइप का मैसेज आ रहा है फोन पे, आप देख सकते हैं। ठीक है, dear candidates, your SSC examination 2024 has been cancelled due to technical issue, your re exam will be held on तीस मार्च 2024। तो यहाँ पे दोस्तों पूरा दिया है। एडमिट कार्ड आपको डाउनलोड करना है तो आप देख सकते हैं एडमिट कार्ड डाउनलोड का लिंक भी दोस्तों मैंने अभी अभी जस्ट टेलीग्राम पे यहाँ पे डाल दिया है। इस लिंक पे आप डायरेक्ट ऐसे टच करके आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाओगे SSC GD का। और ये दोस्तों आपके एनआर रीजन का एडमिट कार्ड का लिंक है, ठीक है। आप दोस्तों इस टाइप से यहाँ पे जा सकते हो, यहाँ पे ऐसे सबमिट मारो, मार के यहाँ पे इसको सबमिट करना है, मैंने देखा नहीं था, हाँ एग्री मारा, सबमिट किया। यहाँ पे दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन आईडी, पापा का नाम, डेट ऑफ बर्थ डाला, ठीक है। और यहाँ पे ये भी नहीं है तो भैया roll number, father name, date of birth डाल के भी आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। और जैसे ही करोगे, एक क्लिक करोगे, आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। तो इन सभी का लिंक मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया है, वहां से जाके आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। वहां पे मैंने लिंक वगैरह सब कुछ डाला हुआ है। और जो भी एसएससी का सबसे पहला नोटिस आता है मैं अपने टेलीग्राम चैनल प्रोवाइड करा देता हूँ। मेरे टेलीग्राम का नाम है Sourav Mishra inform, आप फटाफट जाके ज्वाइन हो सकते हो। एसएससी के जो भी अपडेट आता है सबसे पहले अपने टेलीग्राम प्रोवाइड करा देता हूँ। और मैं आप सभी को बोलना चाहता हूँ, आप लोग अभी अपडेटेड रहो, एसएससी कुछ भी कर सकता है, ठीक है। अब बात बाकी फिर बाद में नोटिस आया, फिर आपको पता ना चले कि ऐसा हुआ है, तो फिर बहुत में इशू होने वाले हैं। तो इसके चक्कर में आप सभी को बोलना चाहता हूं कि आप सब थोड़ा सा रेडी रहो, एसएससी कुछ भी अभी करा सकता है। और जब एसएससी ऐसा कराता है तो बहुत दुख लगता है यार, क्योंकि बच्चों का मेहनत है, एक दो दिन का मेहनत नहीं, बहुत दिन का मेहनत है। और जब इस टाइप के दोस्तों कांड आता है तो दुख लगता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए बच्चों के साथ। तो अगर एसएससी और कोई नोटिस जारी करे, 24-25 तक पूरा अपडेट रहना है। हो सकता है कहीं आपके एग्जाम का कैंसिलेशन का नोटिस आ जाए, तो पूरा रेडी रहना है और रिवीजन वगैरह करते रहना है। और जो बच्चे एग्जाम देने जा रहे हैं SSC GD का, और एक बार तो मैं आप सभी को कहना चाहता हूँ, आप सबको क्या पढ़ाई करनी चाहिए, बहुत बच्चे मुझे पूछ रहे हैं, तो मैं आपको कहना चाहता हूँ अभी तक SSC GD का एग्जाम का जो भी लेवल था उसी लेवल में दोस्तों आपको एग्जाम के लिए फिर से पढ़ाई करनी है। और कुछ भी दोस्तों एसएससी आपको ऐसा नहीं कुछ नया पूछ लेगा, वही चीज दोस्तों पूछेगा जो आपके पहले दोस्तों पूछे जाते थे, कोई आपके एक्स्ट्रा चीज एसएससी नहीं पूछने वाला है। तो इसीलिए अब आपको उसके लिए स्पेशल कोई तैयारी करने की जरूरत नहीं है। जो भी अभी तक आपने पढ़ा है, जो भी आपने प्रीवियस ईयर में एग्जाम दिया था, इस ईयर आपने एग्जाम दिया था, उसी टेबल के क्वेश्चन आएंगे और वही सेम पैटर्न गिरने वाला है। तैयारी में लगो और सिलेक्शन लेके आओ। अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट जाकर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो और 24-25 तक पूरा अपडेट रहना। इसके बाद और टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, इसके बाद और किसी का कोई नोटिस नहीं है कैंसिलेशन का, कंफर्म है, लेकिन 24-25 पूरा अपडेट रहना है। एडमिट कार्ड भी जारी हो चुके हैं रीजन के, तो आप जाके डाउनलोड कर सकते हो, उसका लिंक मैं अपने टेलीग्राम चैनल प्रोवाइड करा दिया हूं। तो फटाफट जाकर मैं टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओ और बेस्ट ऑफ लक, हार नहीं माननी, कोई बात नहीं। री एग्जाम कंडक्ट हो रहा है ना, पहले बार जितना आपने क्वेश्चन अटेंड किया था इस बार उससे ज्यादा क्वेश्चन अटेंड करके आओगे। मेरे को अपने ऊपर विश्वास है, आपके ऊपर विश्वास है, आप मेहनत करो, हार मानने की कोई जरूरत नहीं है। तीस मार्च को एग्जाम हो रहा है, अभी टाइम है, रिवीजन वगैरह करो, प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर वगैरह मारो, कोई दिक्कत नहीं। प्रीवियस ईयर का आप जितना सॉल्व पेपर मारोगे उतना आपका दिमाग में भैया नॉलेज आएगी किस टाइप के क्वेश्चन आते थे। और मैं आप सभी के लिए एक गिफ्ट कर देता हूँ, प्रीवियस ईयर का हर दिन आपको एक एक सेट अपने टेलीग्राम चैनल प्रोवाइड करा दूंगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। हर दिन दोस्तों एक सेट बना दूंगा, बुक वगैरह किसी भी पब्लिकेशन का बना के आपको प्रोवाइड करा दूंगा फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई दिक्कत नहीं है। बस आप लोग प्रैक्टिस सेट मारो और सिलेक्शन लेके आओ। जय हिंद, जय भारत, लव you मेरे सारे भाई को, और भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय।